नमस्ते बच्चों, हिंदी में अब तक हमने इकाई एक यातायाद और कवीता ती नन्हा मुन्ना राही हुगा अब्यास किया है। मैं उम्मिद करती हूँ कि आप सबने वो अच्छे से समझ लिया होगा और अपनी नोटबुक भी कम्प्लीट कर दी होगी। आज हम इकाई दो गिंती का अभ्यास करेंगे। फिर जानती हूँ कि आप सब को अच्छे से गिंती आती है। फिर भी आज हम एक से पचास तक की गिंती का अभ्यास करेंगे। रक्सा 4 में आपने 1 से 20 तक की गिंती सीखी है आज हम 1 से 20 तक की गिंती एक बार याद कर लेंगे और 21 से 50 तक की गिंती सीखेंगे चलिए पहले हम 1 से 25 तक की गिंती बोलते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, साथ, आट, नौ, दस, ग्यार, बार, तेर, चौद, पंद्र, सोल, सत्र, अठार, उन्नीस, बीस, इक्किस, बाईस, तेईस, चोबीस, पच्चिस, बच्चो आपने देखा, जब हमने इक्किस से पच्चिस तक की गिंती बोली, तो पीछे कुछ समान आता है, क्या समान आता है, इस, इस, एसा समान आता है, जैसे 21, 22, 23, बराबर ने, तमें गुजराती मां एकड़ा भणो जो, त्यारे पन 32 लाइन मां आउक एक समान आवे छे, याच्चेने, जैम के 20 नी लाइन होई तो, 21, 22, 23, 30 नी लाइन होई तो, 31, 32, 33, 51 नी लाइन होई तो, 51, 52, 53, बराबर तो हिंदी मां पन आवे जरीते होई छे, जैम के जो, 2 नी लाइन होई तो, 20 आवुषे, 21, 22, 23, एविज रीते, त्रण नी लाइन होई तो, 30 आवुषे, 31, 32, 33, एविज रीते, जो, 4 नी लाइन होई तो, 55 आवुषे, जैम के 41, 42, 43, तो छेने पाड़को एकडम सरड, तो जालो हवे आपने 26 थी वच्चा सुधीनी लाइन पर बोली लईए 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 49, 44, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 जोयूने बाड़को एक तम सरर छे बोलता तो तमे सीखी गया चालो हवे जोय लईए कई रीते लखासे पड़िये समझिये और लिखिये जू अईया अंको मापन लखेलू छे अने सब्दो मापन लखेलू छे तो तेवी जरीते तमारे पण लखता सीखवानू छे आचे एक थी 20 जे तमे चोथा दुरणमा सीखीज गया चो पड़तो पण फरी थी 21 पण लखवाना छे अने तेवी जरीते 21 थी 50 सुधी नी गिंती पण आपड़े जोवानी छे अने लखवानी पण छे, अहीं 21 स्थी 50 सुधीनी गिंती आपेली छे, जे तमारी चोपडी मा पण आपेली छे, तो बाड़को आज रीते एक थी 50 अंको अने सब्डो मा तमारे लखता सिखवानू छे, अने बोलता पण सिखवानू छे, अब हाम अभ्यास की प्रस्न देखते है, प्रस्न एक 21 से 50 तक की गिंती को क्रमीक मिला कर चित्र बनाईए, बच्चों आपने ऐसा चित्र कहीं पे देखा होगा, बताईए कहां देखा है, आप पूर्ती पढ़ते हैं ना जगमग, उसमें देते हैं ना ऐसे, इसमें आपको एक से शुरू करके पूरी 50 तक की गि दी गई हुई है, आपको एक, दो, तीन, चार, पांच, ऐसे लाइन से आप सुरू करेंगे, तो पूरा कच्चुआ बन जाएगा, अभी तो आपको भूक में नहीं करना है, अगर आपने उस पेपर लेते हैं तो जगमग में देखेगा, आपको ऐसे चित्र आते होंगे, य उसमें ऐसे नमबर लिख कर बाद में आप जोड सकते हैं, तो आपको कच्चुआ या फिर कोई भी चित्र बना कर उसे जोडना, इससे आपकी गिंती और भी सही हो जाएगी, चलिए, अब हम स्वाथिया के प्रस्न देखते हैं, पहला प्रस्न है, अंको में लिखिए, तो जब आप एक से पच्चास तक की गिंती अंकों और सब्दों में दोनों में ही लिखेंगे और बोलेंगे, तब आपको अच्छे से आजाएगा, उसके बाद यहाँ पे जो भी लिखा है, उसका आपको अंकों में लिखना है, जैसे पच्चास लिखा है, तो उसके सामने दिये गए है आपको सही उत्तर डूर्णना है और लिखना है जैसे कि पहला कौन सा है पहला है 41 तो बॉक्स में क्या आएगा उ वैसे ही आपको सब उत्तर देने है रसना 3 आओ खेले खेल माचिस की तीन खाली डिबियों को एक के उपर एक रखते हुए आपस में चिपका ले उस पर रंगिन कागज चिपका कर 6 तक गिंती लिखे पासा तैयार है अब इस पासे से खेलिये और गिंती का अभ्यास करते जाएए बच्चो जरूरी नहीं है कि आप आपके पास इतना चोटा बॉक्स है तो उसमें भी आपका आगज लगा कर ऐसे बना सकते हैं इसमें यह ध्यान रखना है कि बाजुये कितनी होनी चाहिए 6 होनी चाहिए अब जब आप नंबर लिखे तो उसमें यह ध्यान रखना है कि उपर वाले अंग और नीचे वाले अ 5 लिखा है तो नीचे क्या होगा नीचे होगा 2 तभी 5 और 2 मिलाकर 7 बनेंगे वैसे ही अगर एक बाजु 4 है तो दूसरी बाजु क्या होगा 3 होगा तभी 4 और 3 मिलाकर 7 बनेंगे तो जब आप नंबर लिखे तो यह ध्यान रखना जैसे ही आपका पास बन जाए तो आपकी बूप में एक ऐसा पेज दिया गया है उसमें आपको खेलना है नंबर की शुरुआत करनी है 21 से देखिए सबसे नीचे जो पहला नंबर है वो है 21 अब अगर पासे में एक आया तो उसमें पहला क्या लिखा है जोर से मुस्कुराओ तो आपको जोर से मुस्कुराना है उसक अगर मान लो कि उसका चार आता है तो आपको चार कदम आगे चलना है तो क्या जाएगा चो बीस उसमें क्या लिखा है केला खाने का अभी नहीं करो तो उसको अभी नहीं करना है वेसे ही आपको खेलते जाना है और उसमें जो जो लिखा है वो करते जाना है जो खिलाडी पच्चास पे सबसे पहले पुँच जाएगा वो इस गेम में जीट जाएगा तो बच्चों आप भी पासा बनाना सीखना और हाँ नंबर लिखने में द्यान रखना सामने सामने वाले दो अंको का जो हम मिलायेंगे उसको तो क्या आना चाहिए सात आना चाहिए वेसे ही आप सारे नंबर एक से छ नंबर लिक लेना और फिर खेलना आपको बहुत मजाएगा सेना जेवी रमत छे आ, साप सीडी जेवी, बरबर ने, रमता हता ने साप सीडी तमें, आ, एवीज रमत छे, पण, जो तमें आ रमत रमसो, तो तमने रम्मानी तो मज़ा आउसे, पण साथे साथे, तमारी जे गिंती छे, एपण, पाकी थती जसे तो बच्चों आज आपने जो गिंती पड़ी वो जब आप लोन बुक में लिखे तो साथ में बोलना भी है इससे आपको अच्छे से गिंती याद रह जाएगी अगले वीडियो में हम एक नए इकाई के साथ मिलेंगे तब तक के लिए बाई बाई